हेलो फ्रेंड्स, आज हम कंस्ट्रक्शन के बारे में लर्न करेंगे। देखिए, I hope कि आपने जो कंस्ट्रक्शन का वीडियो है वो आपने देख लिया होगा, ठीक है। मैंने कंस्ट्रक्शन ड्रॉ करके <clears throat> video जो बनाया था वो आपने सीख लिया होगा। अब हमें यहाँ पे स्टेप्स और जस्टिफिकेशन के बारे में <clears throat> learn करना है। सो, हमारी कंस्ट्रक्शन 11.1 है वो क्या थी, तो यहाँ पे वो थी बाइसेक्टर, ठीक है। हमें बाइसेक्टर है वो ड्रॉ करना था। अब देखिए, आप जो भी ड्रॉ कर रहे हैं वो सिर्फ आपको पॉइंट में लिखना है। यहाँ पे हमने क्या किया था, बी को लेके एक आ, कोई भी रेडियस लेके यहाँ पे एक आर्क लगाया था। तो यहाँ पे हमें लिखना है कि taking B as a centre and any radius draw an arc, ठीक है, to intersect the rays B A. आप अपनी तरह कुछ भी लिख सकते हैं। सो, अगर आप ये आर्क ड्रॉ करते हैं तो आपके पास कौन सा रे बन जाता है, बी ए, ठीक है। और <clears throat> फिर आपको क्या करना है कि हमें ई और डी को लेके एक एक आर्क है वो यहाँ पे ड्रॉ करनी है। और जब हम उसको ड्रॉ करेंगे <clears throat> तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि taking D and E centre and with the radius more than one of D. अब आप <clears throat> इस तरह भी लिख सकते हैं या फिर आप ऐसा भी लिख सकते हैं कि हमें तो यहाँ पे जो रेडियस लिए उससे थोड़ा ज़्यादा रेडियस लेनी है। आप कोई भी अपनी तरह से लिख सकते हैं, ठीक है। वन ऑफ डी का मतलब क्या है कि डी की जो रेडियस है, ठीक है, वो हाफ होनी चाहिए। सो, हमें क्या करना है कि ई और डी को लेके हमें एक एक आर्क लगानी है और फिर उसको एक पॉइंट दे देना है। सो, फिर बी एफ है वो ड्रॉ कर देना है, तो हमारा बाइसेक्टर है वो हो गया। <clears throat> अब जस्टिफिकेशन हम देख लेते हैं। Join D F and E F, ठीक है, यहाँ पे डी एफ और ई एफ है वो ज्वाइन कर देना है, तो हमने ज्वाइन कर दिया। फिर यहाँ पे ट्रायंगल बन गए हैं बी ई एफ, सो ये वाला ट्रायंगल, और बी डी एफ, सो ये वाला ट्रायंगल, ओके, दोनों ट्रायंगल बन गए हैं। अब उसमें क्या क्या आ रहा है, तो हम कह सकते हैं कि इसमें देखिए B E equal to B D, यहाँ पे बी ई की जो वैल्यू है वही क्या होगी, वैल्यू बी डी की होगी, क्योंकि ये एक ही रेडियस से बने हुए हैं। फिर E F equal to D F, E F equal to D F, क्योंकि वो इक्वल, जो आर्क की रेडियस है वो इक्वल है। और फिर जो कॉमन है वो लिखना है, so B F equal to B F. So यहाँ पे हम ऐसा लिख सकते हैं कि जो हमें ट्रायंगल बी ई एफ और बी डी एफ जो हमें दिया गया है वो एस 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 रूल और C according to C P C T rule वो कंग्रुएंट है, और कंग्रुएंट है it means के वो इक्वल है, ठीक है। सो ये था हमारी कंस्ट्रक्शन 11.1। अब 11.2, 11.2 में क्या है कि हमें यहाँ पे ये ड्रॉ करना है, फिर कोई भी रेडियस लेके हमें ए पॉइंट रख के यहाँ पे ड्रॉ करना है और, अ, फिर यहाँ पे ड्रॉ करना है, फिर बी पॉइंट लेके यहाँ पे ड्रॉ करना है और यहाँ पे ड्रॉ करना है, ठीक है। सो यहाँ पे <clears throat> जो, जो भी हमने जिस तरह ड्रॉ किया है वैसे ही स्टेप्स आपको अपनी तरह से लिखने हैं। ऐसे ही कॉपी आप नहीं करोगे तो भी चलेगा, आप अपनी लैंग्वेज में कोई भी आसान लैंग्वेज में आप लिख सकते हो, ठीक है। सो यहाँ पे जस्टिफिकेशन में आपको लिख देना है कि कौन कौन सी वैल्यू है वो सेम है। तो यहाँ पे ए पी और बी पी ये वैल्यू है वो सेम है, ये वाली और ये वाली, और ए क्यू और क्यू बी वो क्या है, सेम है, ठीक है। सो वो यहाँ पे आपको लिख देनी है। फिर इसमें कॉमन क्या है, तो कॉमन है पी क्यू, ठीक है। पी क्यू है वो दोनों में क्या हो रहा है, कॉमन हो रहा है। तो हमारे पास थ्री जो आइटम्स है वो हो गई है, ठीक है। फर्स्ट है <clears throat> यहाँ पे एक साइड, दूसरी साइड और तीसरी साइड। तो according to S S S rule, according to C P C T rule हम कह सकते हैं कि एंगल ए पी एम और बी पी एम वो दोनों सेम है। ए पी एम और बी पी एम वो क्या है, एंगल सेम है, ठीक है। सो हम कंस्ट्रक्शन भी, अ, जस्टिफिकेशन भी हम शॉर्ट में लिख सकते हैं। और फिर हमें 90 का एंगल है वो हमें, अ, रिप्रेजेंट करना है कि 90 का एंगल है वो कैसे हम ड्रॉ करेंगे। तो हमें सिर्फ यहाँ पे लिखना है कि angle of P M A, P M A और पी एम बी, तो ये जो पूरा जो वैल्यू होती है वो 180 होती है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है कि पी एम ए और पी एम बी की वैल्यू सेम है, तो हम उसको टू एंगल लिख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि दोनों तो सेम है, इसलिए टू है वो हम 180 से डिवाइड कर देंगे, इसलिए हमें आंसर में मिल जाएगा 90। ओके, कंस्ट्रक्शन 11.3, उसमें हमें क्या करना है <clears throat> कि यहाँ पे, अ, हमने 60 का एंगल है वो ड्रॉ किया था, कुछ भी नहीं किया था, ठीक है। यहाँ से कोई रेडियस लेके यहाँ पे रे-, आ, आर्क है वो ड्रॉ की, यहाँ पे हमने नाम इंडिकेट किया और फिर डी को पॉइंट रख के हमें यहाँ पे एक आर्क लगा दी और फिर यहाँ से ऐसे जोड़ दिया और यहाँ पे नाम है वो दे दिया, ठीक है। <clears throat> तो यही सब हमें लिखना है।
अब जस्टिफिकेशन में क्या करना है कि यहाँ पे सिर्फ इतना ही है। देखिए जस्टिफिकेशन में कि A E equal to A D equal to D E, ये भी सेम है, ये भी सेम है, और डी ई ये भी क्या है, सेम है, ठीक है, कंस्ट्रक्शन में। तो वो जो एंगल है वो क्या बन रहा है, 60 का एंगल है वो बन रहा है। सी ए बी हमारा जो एंगल है वो 60 का बन गया। हमारी 11.1 है, उसमें हमने क्या किया था, मैं एक बार कह देता हूँ आपको। कोई भी रेडियस लेके हमें पहले ये ड्रॉ कर देना है, फिर इस रेडियस यहाँ पे जो एक्स को पॉइंट रखना है, फिर ए से ज़्यादा हमें कोई भी वैल्यू चलेगी तो उससे हमें यहाँ पे आर्क लगानी है, और वाई को पॉइंट करके हमें यहाँ पे आर्क लगानी है, और फिर ये ड्रॉ कर देना है, ठीक है। सो ये सारे पॉइंट आप अपनी तरह से इसी लैंग्वेज में लिख सकते हो। फिर यहाँ पे जो सेम है वो आपको कह देना है। देखिए ए एक्स और ए वाई सेम है, तो यहाँ पे देखिए ए एक्स और ए वाई क्या है, सेम है। सेकंड वन पी एक्स और पी वाई सेम है, पी एक्स और पी वाई दोनों क्या है, सेम है, और दोनों में जो कॉमन है वो हमें लिखना है लास्ट में। तो पी ए वो क्या है, कॉमन है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे कॉमन। तो according to S S S rule ये दोनों क्या हो गए, कंग्रुएंट हो जाएंगे, और according to C P C T rules ये एंगल सेम हो जाएंगे, ठीक है, पी ए एक्स और पी ए वाई। अब यहाँ पे हमें 90 का अगर प्रूव करना है तो हमें इन दोनों का एडिशन है वो 180 होना चाहिए, क्योंकि ये लीनियर पेयर है। देखिए यहाँ पे पी ए एक्स और पी ए वाई, तो ये एंगल क्या है, 180 का है, ठीक है, 180 डिवाइड बाई 2, तो हमारा आंसर हो गया 90। अब है 45 का एंगल, तो क्या करना है, एक रेडियस लेके देखिए ये जो 90 की जो कंस्ट्रक्शन है वो तो हमें ड्रॉ करनी है। फिर क्या करना है, यहाँ से Z और Y को लेके यहाँ पे कोई भी रेडियस लेके हमें सिर्फ यहाँ पे आर्क लगानी है और यहाँ पे जोड़ देना है, ठीक है। सो यहाँ पे ज्वाइंट कर देना है, और आपको जो जो भी पॉइंट आपको है वो आप अपनी तरह से लिखिए, यहाँ पे है उस तरह से मत लिखिए, आप आसान लैंग्वेज में लिख सकते हैं। जस्टिफिकेशन में देख लो कि कौन-कौन से जो रेडियस होगी वो सेम होगी, ए वाई और ए जेड, तो हम यहाँ पे लेंगे ए वाई और ए जेड, ठीक है, वो सेम होंगी। फिर क्या होगी, Y Q equal to Z Q, तो यहाँ पे Y Q equal to Z Q, तो वो दोनों सेम होंगी। और फिर क्या होगी, ए क्यू और ए क्यू जो दोनों में कॉमन है, ए क्यू दोनों में क्या हो रही है, कॉमन। तो according to CPCT rules ये दोनों क्या है, कंग्रुएंट है, ठीक है, और ये दोनों कंग्रुएंट है तो इसलिए हम एंगल है वो सेम है ऐसा हम कह सकते हैं।
सो यहाँ पे दोनों का एंगल का जो सम है वो 90 का होना चाहिए और यहाँ पे और दोनों एंगल है वो सेम होंगे, इसलिए 90 अपॉन टू, इसलिए हमें एंगल में क्या मिलेगा? 45 ठीक है। अब देखिए जो 45 की हमने कंस्ट्रक्शन ड्रॉ किए उसमें सिर्फ ये जो बीच वाला है वो ही सिर्फ हमें ऐड करना है, ये वाला जो है। और उसमें हमें क्या करना है, क्यू पॉइंट और वाई पॉइंट को लेके हमें सिर्फ एक एक आर्क है वो ड्रॉ कर देनी है यहाँ से इस तरह से। इसलिए ये जो एंगल बन गया वो 22.5 का बन गया है। सो अगर आपको एक कंस्ट्रक्शन ड्रॉ होगी तो आपको दूसरी भी आपको आ जाएगी, ठीक है। यहाँ पे आपको ड्रॉ कर देना है। फिर यहाँ पे 13, ठीक है। अब 13 और 15 है वो सेम है, तो 13 में क्या है कि इसमें कुछ जस्टिफिकेशन की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ ड्रॉ करनी है। तो यहाँ पे हमने क्या किया था कि कोई भी रेडियस लेके यहाँ पे ऐसे आर्क लगानी है, फिर एक्स को पॉइंट लेके हमें यहाँ पे आर्क लगानी है। सो यहाँ पे ये हो गया, ठीक है। अब हमें क्या करनी है, वाई को लेके एक्स को लेके एक एक आर्क यहाँ पे ड्रॉ करनी है और फिर यहाँ पे इसको जोड़ देना है। सो ये हमारी हो गई 30। अब 30 है, अब हमें क्या करनी है 15, तो साइड में ही है, देखिए ये वाली। तो हमें यहाँ पे क्या करनी है, जेड और एक्स को लेके यहाँ पे आर्क है वो ड्रॉ करनी है और यहाँ पे ज्वाइन कर देनी है, ठीक है। तो ये हमारा 15 का एंगल बन गया। सो दोनों एक साथ है वो हो जाते हैं। 75 एंगल है, तो हमें क्या क्या करना है फिर से मैं आपको कह दूं, कोई भी आर्क लेके हमें यहाँ पे ड्रॉ करना है, ठीक है। पहले हम आ, कोई भी वैल्यू लेंगे और यहाँ एक्स से पॉइंट लेंगे और यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। सो यहाँ से ये ड्रॉ हो जाएगा, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे कि यहाँ पे ये वाला जो पॉइंट है और ये वाला जो पॉइंट है उससे हम यहाँ पे आर्क लगाएंगे, इसलिए ये वाला भी हो जाएगा। फिर हम और यहाँ पे क्या है, हाँ पहले ना आप ये ड्रॉ कर लीजिए, सॉरी देखिए यहाँ पे हमने ये ड्रॉ कर लिया, ठीक है। अब हम थोड़ी सी ज़्यादा वैल्यू ए से ज़्यादा वैल्यू रखेंगे और वाई पॉइंट और एक्स पॉइंट से यहाँ पे आर्क लगाएंगे, ठीक है। इसलिए हमारे पास सबसे पहले ये आ जाएगा। फिर हमें क्या करना है, पी पॉइंट और जेड पॉइंट से लेके वन वन पॉइंट से हमें आर्क है वो यहाँ पे ड्रॉ करनी है। सो यहाँ पे जो बीच का एंगल है वो बन जाता है। अब यहाँ पे आपको ये देखना है कि 75 और 105 है वो कौन से कौन से है। देखिए आपको एम ए बी एंगल है वो हमारा 75 बन गया। देखिए एम ए बी वो क्या बन गया? सेवेंटी फाइव और हमारा ये जो एंगल है, ठीक है, वो हमारा इस तरफ़ बन जाता है वन ज़ीरो फाइव। सॉरी, मैं यहाँ पे एम एस सी है, देखिए मैं ड्रॉ कर देता हूँ आपको। एम ए सी, तो यहाँ पे क्या होता है? One zero five. Okay, last में है यहाँ पे वन थर्टी फाइव। तो आपको सिर्फ ड्रॉ करना है। ड्रॉ कैसे करना है मैं फिर से आपको एक बार कह दूँ, कोई भी रेडियस लेके यहाँ से आपको आर्क लगानी है, फिर पॉइंट एक्स और वाई को लेके यहाँ पे आर्क लगानी है, ये ज्वाइंट कर देना है। फिर क्या करना है, एक पॉइंट एक्स और एक पॉइंट जेड से लेके हमें आर्क है फिर से लगानी है और फिर एक क्यू हमें ड्रॉ कर देना है, ठीक है। अब फिफ्थ पॉइंट है, तो यहाँ पे फिफ्थ कंस्ट्रक्शन है, वहाँ वहाँ में क्या करना है कि यहाँ पे पहले एक रे करना है, ड्रॉ करना है एक्स वाई वो, और, और फिर यहाँ से एक दूसरा रे करना है, लेकिन उससे ज़्यादा वैल्यू रखनी है। फिर बी से हम स्टार्ट करेंगे, ए को ड्रॉ करेंगे और सी से लेके ए को ड्रॉ करेंगे और फिर ए पॉइंट से लेके हम सी पॉइंट को लगाएंगे। सो यानी हमें यहाँ पे ट्रायंगल है वो बन जाएगा। और जस्टिफिकेशन है तो उसमें सिर्फ हमें इतना ही कहना है कि ए बी और एक्स वाई सेम है। तो यहाँ पे हमें साफ दिख रहा है कि एक्स वाई की जो वैल्यू है वही वैल्यू क्या है, ए बी की है। और A C equal to X Y, A C equal to X Y, तो उस दोनों की वैल्यू भी क्या होगी, सेम होगी। और in triangle A B C सभी की साइड क्या होगी, इक्वल होगी। अगर सभी की साइड इक्वल है तो वो इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ठीक है। तो इस तरह आपको जिस जिस में जस्टिफिकेशन दिया गया है उसमें आपको इंडिकेट रिप्रेजेंट है वो करना है, ठीक है। सो यहाँ पे आप कंस्ट्रक्शन है वो ड्रॉ कर लीजिए, ठीक है। और मैं आपने आपको पीडीएफ ये भेज दी है तो आप अपनी बुक में वो ड्रॉ कर लीजिए। Okay, thank you.